Aloe vera के हीलिंग प्रॉपर्टीज तो आपको मालूम होंगे और ये निन्यानवे परसेंट ऑफ वाटर से भरा हुआ है. आपने बहुत बार सुना ही होगा कि aloe vera सनबर्न्स को ट्रीट करता है और सिर्फ सनबर्न ही नहीं और भी बहुत सारे वूंड्स को भी ट्रीट करता है और इसीलिए aloe vera को एक सुपर प्लांट बुलाते हैं. तो दोस्तों, अब शुरू करने से पहले हमारे चैनल से लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए हमारी चैनल AskiGuru को सब्सक्राइब करना ना भूलें. Treats cuts and wounds. Aloe vera सदियों से जाना है डिफरेंट स्किन टाइप के डैमेजेस को हील करने के लिए, जैसे कि कट्स पे aloe vera लगाने से ग्रोथ ऑफ न्यू स्किन और टिश्यू सेल्स इंक्रीज होते हैं और टिश्यू रीजनरेशन को एक्सेलरेट करता है आपके बॉडी में. ट्रीट बर्न्स। aloe vera को यूज करते हैं स्मॉल बर्न्स को ट्रीट करने में, क्योंकि इसमें मेंथॉल से मिलने वाले कूलिंग इफेक्ट आपको रिलीफ देंगे. ये इन्फ्लेमेशन भी रिड्यूस करता है और एक्टिवेट करता है टिश्यू और स्किन रीजनरेशन को आपके बॉडी में. Treats frost bite. Aloe vera mild frost bite को ट्रीट करने में हेल्प करता है क्योंकि इसमें high level of vitamin E है जो स्किन रिपेयरिंग में बहुत फायदेमंद माना जाता है. याद रखिए कि ये फ्रॉस्ट बाइट एक सीरियस कंडीशन होती है, तो अगर आपको फ्रॉस्ट बाइट हुआ है तो डॉक्टर को पहले कंसल्ट जरूर करें. एक्सफोलिएट। aloe vera से आपको आपकी स्किन न्यू जैसी फील होगी अगर आप एक्सफोलिएटिंग स्क्रब ट्राई करेंगे तो. ये स्क्रब आपके डेड स्किन सेल्स रिमूव करता है और आपके स्किन को जेंटल और सेंसिटिव बनाता है. मार्केट में बहुत सारे aloe vera स्क्रब्स और एक्सफोलिएटर्स अवेलेबल है जो आप यूज कर सकते हैं. Prevents pimples and treats acne. Aloe vera बहुत माना जाता है स्किन सेल्स और उसके एंटी फंगल, एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज को रिपेयर करने में, जिससे पिंपल्स प्रिवेंट होते हैं और एक्ने और रोसासिया भी ट्रीट होता है. Aloe vera blemishes, post breakout scars और डैमेज स्किन को भी अच्छे से हील और ट्रीट करता है. Hair treatment. Aloe vera effective है हेयर लॉस ट्रीटमेंट में. इसमें मौजूद एंजाइम्स रिपेयर करते हैं डेड स्किन सेल्स आपके स्कैल्प पे से और स्टिमुलेट करता है न्यू हेयर ग्रोथ को. तो दोस्तों, इतनी ना ये कुछ aloe vera के बेनिफिट्स. तो अगर आपको कभी एक बर्न आया या कभी कट्स और वुंड्स आए तो aloe vera लगा के आप जरूर जल्दी से हील हो सकते हो. और aloe vera से जुड़ी आपके पास और भी कुछ जानकारी है तो हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं. और अगर आपको ये हमारा वीडियो पसंद आया होगा तो इसे लाइक, शेयर एंड कमेंट जरूर करें. तो अगले वीडियो तक के लिए अलविदा दोस्तों, धन्यवाद.